बहुत से कपल काफ़ी दिन से ट्राई करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, हर ट्रीटमेंट करवाते हैं, हर चीज़ उनका नॉर्मल रिपोर्ट नॉर्मल आ जाता है, लेकिन फिर भी कंसीव नहीं हो पाता है। तो इसमें कहाँ आपको कुछ रीज़न आता है, क्या कारण आ रहा है जिससे कि आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं। डॉक्टर के पास जाती हैं तो डॉक्टर आपको हर टेस्ट करता है, हर चीज़ चेक करता है, बो, बोलता है अब तो हर चीज़ नॉर्मल है, कंटेक्ट में भी रहती हैं, मतलब ओवोल्यूशन होता है, एक रप्चर होता है, एक फूटता है, हर चीज़ होता है, बट कंसीव नहीं हो पाता है। तो ये सोचने वाली बात है। तो मैं आपको इसी विषय में कुछ बातें बहुत ज़रूरी जानकारी देने वाली हूँ कि आखिर ये क्यों होता है। कुछ ना कुछ कमियाँ हैं तभी ये चीज़ें होती हैं। और देखिए फ्रेंड्स, आपसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि जो मैं वीडियो में बताती हूँ उसके ऊपर आप अप्लाई करिए, अपने ऊपर अप्लाई करने की कोशिश कीजिए, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि बहुत से लोगों ने इसको करके बेनिफिट पाया है। हेलो फैमिली, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, ये जो आप नहीं कंसीव कर पाती हैं ना, तो इसमें कभी-कभी ना आईवीएफ और आईयूआई भी फेल हो जाता है इस सिचुएशन में। ये क्या होता है, किस सिचुएशन में ये समस्या आती है? देखिए, प्रेगनेंसी कैसे होती है। सबसे पहले तो प्रेगनेंसी होने के लिए सबसे पहले आपका ओवोल्यूशन होना चाहिए। इसके बाद जो पुरुष का सेल्स है वो महिला के अंदर जानी चाहिए। ये महिला के अंदर महिला के वेजाइना से होते हुए यूट्रस को पार करके और फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचता है और वहाँ पे एक रहता है, एक को फर्टिलाइज करता है। बट यहाँ पे होता क्या है कि जब आपका, जब मेल का सेल्स यूट्रस तक जाता है, आपके वेजाइना के थ्रू ऊपर पहुँचता है, तो आपके बॉडी में कुछ ऐसी एंटीबॉडीज़ आ जाती हैं जिस वजह से कि उस सेल्स को ऊपर तक नहीं पहुंचने देती, बीच में ही उसको नष्ट कर देती हैं। इसीलिए आपको फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया नहीं हो पाती है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको एक उपाय भी बताऊंगी जिसको करेंगी तो आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। तो जब एग और स्पर्म का मिलन ही नहीं होगा तो फर्टिलाइजेशन कहाँ से होगा, ये तो सोचने वाली बात है ना। तो जो बीच में जो नष्ट हो जा रहा है, सारा स्पर्म बीच में नष्ट हो जा रहा है, ऊपर चढ़ ही नहीं पा रहा है, तो फर्टिलाइजेशन कहाँ से होगी। देखिए, कभी-कभी महिलाओं में एंटी स्पर्म एंटीबॉडी आ जाती है। ये बहुत ही रेयर केस में देखा जाता है, बहुत मतलब समझ लीजिए कि 10 में से 1-2 महिलाओं में ये देखा जाता है, बहुत रेयर केस में देखा जाता है। और ये मेल में नहीं होता है, ये पुरुषों में नहीं होता है, केवल महिलाओं में होता है। तो जब महिलाओं में एंटी स्पर्म एंटीबॉडी आ जाएगी तो ये जो स्पर्म होता है स्पर्म के खिलाफ काम करती है, स्पर्म को मारने का काम करती है, ताकि स्पर्म आपका ऊपर तक ना पहुंच। तो ये देखिए, ये बहुत बड़ी बात नहीं है, ये हर शहर, हर छोटे शहर में भी इसकी जो टेस्ट है ना अवेलेबल है। ये ब्लड टेस्ट होता है। अगर आपको भी ऐसी समस्या है कि हर जो रिपोर्ट है नॉर्मल है, आप दिल से मन से कंसीव करने की चेष्टा कर रहे हैं, हर कंटेक्ट में भी रह रहे हैं, लेकिन फिर भी नहीं कंसीव हो रहा है, तो आप एंटी स्पर्म एंटीबॉडी का जो है टेस्ट करवा सकती हैं। इसमें कोई बहुत बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आने वाला है, बहुत थोड़े बहुत पैसों में ये हो जाएगा। और इसको आपको आपके ब्लड से इसको टेस्ट किया जाता है। इसके विषय में आप अपने डॉक्टर से ज़रूर डिस्कशन करें कि कहीं आप में ये तो समस्या नहीं आ गई है। अगर और इसका इलाज क्या होता है, देखिए फ्रेंड्स, अगर आप में ये समस्या निकल जाता है तो आपको डॉक्टर एंटीबायोटिक देंगे, जो कि आप एक से दो महीने यूज करेंगी, आपको तुरंत इससे रिलीफ मिल जाएगा। और ये जो म, ये महिलाओं में ही महिलाएं में ही होता है, पुरुष भाइयों में ये चीज़ नहीं होती है। ये स्पर्म को मारने की प्रक्रिया करता है, स्पर्म को ऊपर चढ़ने नहीं देता है। तो आपको घरेलू उपाय भी मैं बता रही हूँ।
देखिए
फ्रेंड्स, जो लोग मतलब ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आपके अंदर ये चीज़ आ गई है कि नहीं आ गई है, अगर नहीं भी आई है तो ये उपाय अगर आप करेंगी तो आपको कंसीव करने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगा। और आपके किसी भी तरह का जो यूरिन इन्फेक्शन है या फिर वेजाइनल इन्फेक्शन है, किसी भी तरह इन्फेक्शन अगर होगा तो भी ये इन्फेक्शन आपका ख़त्म हो जाएगा, जो मैं आपको होम रेमेडी बता रही हूँ। देखिए, एक एक टुकड़ा फिटकिरी का ले लीजिए और जो फिटकिरी है ना, इसको थोड़ा सा महीन इसको कर लीजिए, बारीक इसको कर लीजिए और एक टब ले लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है ना कि जो महिलाएं हैं उनके घरों में बड़ा बड़ा टब नहीं होता है, तो आपको छोटा टब ले लेना है। छोटा टब लेकर उसमें फिट फिटकिरी जो है ना, उसका जो बुरादा बनाई है उसको डाल के घोल लेना है। और आपको क्या करना है, आपको 10 से 15 मिनट उसमें बैठना है, ठीक है ना। ऐसे बैठना है कि जिससे आपका वेजाइना उसमें डूबा रहे। और जब ये वेजाइना उसमें डूबा रहेगा तो आपको कोई भी अंदरूनी समस्या है, फिटकिरी ऐसी एक एंटीबायोटिक होती है जो कि आपके अंदर की बैक्टीरिया को मार देती है और आपको कंसीव करने में भी ये काफ़ी हेल्प करेगी अगर आप इसका उपयोग करेंगी तो। तो इसको आप टब में रख के और उसमें बैठ जाइए। इसको करना कब है, देखिए जब आपका जो है पीरियड ख़त्म हो जाता है, पीरियड अमूमन बहुत सी महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा चलेगा तो छः दिन, छः दिन के बाद जब आप क्लीन हो जाती हैं तो सातवें दिन से इसको शुरू करना है। और जब आपका ovulation आता आते आते इसको आपको ख़त्म कर देना है। आपको पाँच छः से सात या फिर छः दिन आपको ज़्यादा है, काफ़ी है, बिन मतलब छः दिन आपको ज़्यादा है, छः दिन तक आपको ऐसे ही डेली करना है और एक टाइम बना लेना है, यानी कि जब मर्जी करिए किया तब करे, जब मर्जी किया तब नहीं करे, सुबह किया शाम किया दोपहर किया नहीं।
एक टाइम बना लेना है आपको पार्टिकुलर और उसी टाइम पर इस चीज़ को करना है। जब आपका ओवोल्यूशन का टाइम आएगा, यानी कि तेरह से चौदह दिन तक इसको बारहवें तेरहवें दिन इसको ख़त्म कर देना है। बारहवें दिन बारहवें दिन इसको ख़त्म कर देना है, क्योंकि सातवें दिन से आप शुरू करेंगी या फिर छठवें दिन से, तो बारहवें दिन ग्यारहवें दिन आते आते इसको ख़त्म कर देना है। इसके बाद आपका ओवोल्यूशन का डेट आ जाता है। तो जब ओवोल्यूशन की प्रक्रिया होगी तो उस समय जब कॉन्टेक्ट में रहेंगी, संपर्क में रहेंगी, तो जो पुरुष का मेल है, सेल्स है, वो ऊपर तक आपको पहुंचेगा। उसमें कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी एंटी, मतलब जो भी आपके अंदर चीज़ें हैं वो सब ख़त्म हो जाएंगी। और आपको हर महीने अगर कंसीव नहीं हो पा रहा है तो हर महीने आपको पाँच से छः दिन इस प्रक्रिया को करना है, ताकि आपको कोई भी अंदरूनी समस्या है इस चीज़ से वो नष्ट हो जाता है। और इस चीज़ से, इस चीज़ को आप करेंगी तो आपको काफ़ी बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। अगर आप में एंटी स्पर्म एंटीबॉडी की समस्या है तो इस बारे में आप अपने डॉक्टर से डिस्कशन ज़रूर करें। अगर आपने इसका टेस्ट किसी लैब में कराया है और पॉजिटिव रिजल्ट आया है तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और फिटकरी का उपयोग आप करके इसको करिए, ताकि देखिए फिटकरी ऐसी चीज़ है ना कि अगर आपको कंसीव नहीं हो रहा है तो उसमें भी आपको हेल्प करेगी। तो अगर इस चीज़ को अगर पॉजिटिव रिजल्ट आ, आ जाता है तभी भी आपको घबराना नहीं है। इस इस चीज़ को आपको, इस उपाय उपाय को आपको करना ही करना है। तो आप अगर करेंगी तो आपको हंड्रेड टेन परसेंट बहुत इससे बेनिफिट मिलेगा। और बहुत सारे कपल बहुत परेशान हैं, बहुत परेशान हैं कि मुझे कंसीव नहीं हो पा रहा है, तो इस चीज़ को भी आप ट्राई करके देखिए। आपको मैं भगवान से दुआ करती हूँ कि आपको
ज़रूर कंसीव होगा, आपको हार नहीं माननी है। जो हार गया वो मर गया, तो हार आपको नहीं माननी है। हार तब तक नहीं माननी है जब तक आप कंसीव ना कर लें। वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो में दिए गए जानकारी को समझिए, जानिए, अपने ऊपर अप्लाई करिए। जो आप में सिचुएशन है, जो आप में कमियां हैं, उसको दूर करिए। आप हंड्रेड टेन परसेंट ज़रूर कंसीव करेंगी, आपको निराश नहीं होना है। और आपके फ्रेम, फैमिली फ्रेंड में अगर किसी को ऐसी समस्या है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, उनको भी थोड़ा हेल्प मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपको हार नहीं माननी है, आपको अपना संघर्ष जारी रखना है। Bye bye, take.